सरकार कंटिन्यू ये दावा कर रही है कि हम, हमने चार प्लेन निकाल दिए, छः निकाल दिए, इतने बच्चे वापस आ गए। वो सेफ़ एरिया से बच्चों को निकाल रहे हैं, जहाँ पे मेन खारकीव है, जहाँ पर खारकीव का मेन पॉइंट है, जहाँ पर गोलाबारी और ब्लास्ट वगैरह हो रहे हैं, वहाँ से तो वो बच्चों को निकाल ही नहीं रहे। गवर्नमेंट को अपने नंबर बनाने के चक्कर में ये बोल रहे हैं कि हमने इतने प्लेन वहाँ से बच्चों के निकाल दिए, इतने निकाल दिए। स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ को शो कर रहे हैं, जहाँ से मेन पॉइंट है वहाँ से तो बच्चों को वो निकाल ही नहीं रहे। और गवर्नमेंट की साइड से भी कोई हेल्प नहीं मिल रही है। एम्बेसी से बात की है तो वो फ़ोन नहीं उठा रहे, ईमेल वगैरह की है बच्चों ने, ईमेल की है तो उसका भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा। फ़िलहाल बेटी वी एन खारकीव में ही है और वहाँ पर कंडीशन ज़्यादा क्रिटिकल है। दिन में और रात में दोनों टाइम मतलब 24 के 24 घंटे वहाँ पे बम ब्लास्ट हो रहे हैं और गोलाबारी हो रही है। बच्चे जिस सिचुएशन से फेस टू फेस हो रहे हैं, हम उस चीज़ का आइडिया भी नहीं लगा सकते। बच्चे मतलब ऐसी कंडीशन में डिप्रेशन में भी जा सकते हैं, ना तो खाने पीने के लिए कुछ है और ना पानी भी पानी भी पर्याप्त मात्रा में नहीं है बच्चों के पास। और कुछ बच्चे वहाँ से निकले भी हैं तो निकलने के बावजूद भी वो बच्चे सेफ़ नहीं हैं, क्योंकि ये नहीं पता कि किस साइड से वो उनको शूट कर दें। और जो वहाँ के यूक्रेन के बंदे हैं वो भी उनको कंटिन्यू पिटाई कर रहे हैं और गवर्नमेंट की साइड से भी कोई हेल्प नहीं मिल रही है। एम्बेसी से बात की है तो वो फ़ोन नहीं उठा रहे, ईमेल वगैरह की है बच्चों ने, ईमेल की है तो उसका भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा। कंटिन्यू ईमेल करने के बाद एक रिप्लाई आया तो ये बोल रहे हैं कि धैर्य बनाए रखो, कुछ ना कुछ हम करेंगे करेंगे। ऐस एक बार ऐसा बोलने से क्या हो गया, कुछ भी तो सोल्व नहीं हुआ। बच्चों को किसी साइड से भी हेल्प नहीं मिल रही है। अगर बच्चे बाहर जा रहे हैं तो दिक्कत है, अगर वहाँ पे रह रहे हैं तो दिक्कत है। आखिर वहाँ पर बच्चे करें क्या इस कंडीशन में। बेटी ने ये बताया है कि मम्मी यहाँ से कुछ बच्चे निकले निकले तो हैं, पर ना किसी की हेल्प है ना और कुछ है। किसके भरोसे निकले हैं वो बच्चे? वो रास्ते में मर भी सकते हैं और वे मतलब जैसे तैसे मर पड़ के अगर वे बॉर्डर तक पहुंचते हैं तो ये भी नहीं पता कि आगे कोई हेल्प मिले ना मिले। और सरकार कंटिन्यू ये दावा कर रही है कि हम, हमने चार प्लेन निकाल दिए, छः निकाल दिए, इतने बच्चे वापस आ गए। वो सेफ़ एरिया से बच्चों को निकाल रहे हैं, जहाँ पे मेन खारकीव है, जहाँ पर खारकीव का मेन पॉइंट है, जहाँ पर गोलाबारी और ब्लास्ट वगैरह हो रहे हैं, वहाँ से तो वो बच्चों को निकाल ही नहीं रहे। बल्कि गवर्नमेंट को ये करना चाहिए कि जहाँ से, जहाँ पर ब्लास्ट और गोलाबारी ज़्यादा हो रही है, पहले बच्चों को वहाँ से निकाले। सेफ़ जोन से तो बच्चों को बाद में भी निकाल सकते हैं। बस गवर्नमेंट को अपने नंबर बनाने के चक्कर में ये बोल रहे हैं कि हमने इतने प्लेन वहाँ से बच्चों के निकाल दिए, इतने निकाल दिए। स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ को शो कर रहे हैं, जहाँ से मेन पॉइंट है वहाँ से तो बच्चों को वो निकाल ही नहीं रहे। और बच्चे जिस सिचुएशन से स्ट्रगल कर रहे हैं उस
अभी तमन्ना कैसे रह रही वहाँ पर उस बंकर के बारे में बयान किया होगा उसने।
बंकर में वो थोड़े बहुत टाइम के लिए उनको, जैसे ऊपर का माहौल उन्नीस बीस शांत रहता है तो वो दस पंद्रह मिनट के लिए बच्चों को बाहर निकाल देते हैं कि भाई अपना खाना पीना ले लो, अदरवाइज़ वो चौबीस के चौबीस घंटे बंकर में ही रहते हैं। ना उनके पास पीने की, पानी पीने की फैसिलिटी है और खाना भी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पा रहा बच्चों को। तो ऊपर से बम ब्लास्ट और गोलाबारी, आप सोच सकते हो कि बच्चे कैसे फेस कर रहे होंगे उन सभी सिचुएशन। वहाँ पर ढाई सौ से तीन सौ बच्चे हैं एक बंकर में और वहाँ पर काफ़ी बंकर्स हैं। तमन्ना का ये कहना है कि मम्मा वहाँ पे मोस्टली बच्चे इंडियंस ही हैं, जो दूसरे बच्चे थे वो कुछ तो चले गए और ना ही उनके एम्बेसी वगैरह वो उनकी हेल्प कर रही, वो जैसे तैसे ऐसे ही जा रहे हैं, कोई मदद नहीं कर रहा। हम गवर्नमेंट से, मैं मोदी जी से यही कहना चाह रही हूँ कि वो सबसे पहले खारकीव वाले बच्चों को निकाले, क्योंकि वो काफ़ी प्रेशर में हैं वो बच्चे और पता नहीं कब किस टाइम क्या हो जाए। अगर परमाणु बम का उन्होंने यूज़ कर दिया तो वहाँ पर कुछ भी नहीं बचेगा। सेफ जोन की बजाय बच्चों को, एक एक बच्चे को वो पहले खारकीव वाली यूनिवर्सिटी से निकाले। मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटी वहीं पर ही हैं। हरियाणा वाले बच्चों की स्ट्रेंथ सर ज़्यादा है वहाँ पे, तो मैं गवर्नमेंट से यही चाहूँगी कि वो जल्द से जल्द बच्चों को खारकीव से निकाले, क्यों बच्चे डिप्रेशन में भी जाते जा रहे हैं, ना खाने खाने के लिए कुछ है, ना पीने के लिए है, बिजली बिजली की भी सप्लाई कट कर दी गई है, वहाँ पर कोई भी फैसिलिटी नहीं है बच्चों के लिए। अगर वो बाहर जाते हैं तो भी सेफ जोन में नहीं है, वहाँ पर रहते हैं तो भी सेफ जोन में नहीं है, क्यों वहाँ पर स्कूल वगैरह भी ब्लास्ट हो गए और काफ़ी कई बिल्डिंगें भी ब्लास्ट हो गई हैं वहाँ पे। तो आप सोच सकते होंगे बच्चे वहाँ पर किस कंडीशन में रह रहे होंगे।